मेरा नाम है शम्षाद अली और आप देख रहें शम्षाद अली ऑफिशल यूटूब चैनल अगर आपने वन क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया हुआ है और आपका वन क्रेडिट कार्ड सक्सेस्फूली बनके आ चुका है और आपने उससे अच्छे खासी सौपिंग भी की है और इसके साथ ही आपने किसी को रेफर किया है उसके थो आपको कुछ रिवार्ड पॉइंट भी मिले हुए है उस रिवार्ड पॉइंट को आप कैसे कैस में रिडीम कर सकते हो आज की सुड़ों में आपको श्टेप बाश्टेप बताने वाला हूँ इसके साथ ही आपने कि पर रेफरल किया था आपके उस लिंक के थूरू कितने लोगों ने इस्टाल किया हुआ है उससे आपको कितना reward point मिला हुआ है आज किसलों मैं आपको step by step बताने वाला हूं तो दोस्तों चलिए समयने करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहां पर यह बता देता हूं कि आपने कैसे चेक करना है कि आपके रेफरल लिंक से कितनी लोगों ने आपके लिंक से स्टाल किया हुआ है और आपको कितना reward point भी लाओ उसके बाद मैं आपको लाइप रूप के साथ दिखाऊं को कि आप कैसे रिडीम कर सकते हो अपने reward point को कैस में तो सिंपली यहां पर सबसे पहले आपने चेक करना है रेफरल का तो इसके लिए आपने वन कार्ड अप्लिकेशन इस्टॉल कर लेना है स्टॉल करने के बाद सक्सेफुली ओपन वगरा कर लेने के बाद जब आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपकी स्कीन के सामने ओपन होके आएगा जैसा कि यहां पर आपको इसक्रीन पर देखने को मिल नख़ता है इसके बाद यहां पर एक ओपसेन को मिल रहा है आपको बॉक्स का तो आपने सिंपली क्ली करना है उपने बॉक्स पे कर जाना है यह जब से पहला मैंे iter यहां पर आपको हाइलाइट हो रहा है इस पर आपको यहां पर देखने को मिल रहा कितने reward point available है इसी reward point को आपने एजर कैस में रिडीम करना है पहले आप यह चेक कर लिजिए कि आपके आपने जितने लोगों को referral किया है किसने किसने आपका install किया हुआ तो इसको चेक करने के लिए आपने क्या करना होगा यहां पर एक option आपको देखने को मिल रहा है activity का तो simply आपने activity पर क्लिक कर लेना है सबसे पहले activity पर क्लिक कर लेने के बाद यहां पर आपको एक अब आपको यहां पर देख सकते हैं, 2000 reward point हमें मिले हुए हैं, जितनी लोगों को मैंने रेफरल किया हुआ है, इसके साथ ही यह तो हो गया referral का, अब चलिए मैं आपको बताइता हूँ, इससे आपने कैसे cash में redeem करना है, सो फरें one card के reward point को use करने के लिए या फिर बोल सकते है cash में convert करने के लिए, सबसे पहले आपने one card application open कर लेना, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, मैंने अपना one card application open कर लिया है, इसके बाद यहां पर एक option देखने को मिलना, कुछ ही तरीके से interface open हो जाने के बाद, यहां पर आपने reward point को use करने के लिए यहां पर एक option देखने को मिल रहा, आपको box का, तो आपने इस पर click कर जाना है, अब जैसे इस पर click करेंगे, तो यहां पर आप देख सकते हैं, मेरे पास जो available points है, वो है 7000, अब मुझे इसे cash में convert करना है, तो इसके लिए यहां पर एक option देखने reward points, तो आपको यहां पर आप देख सकते हैं, 100 उपीस आपको cash black मिल गा, तो चलिए मेरे मेरे में भी available limit है 7000, तो मुझे इसे use करना है, तो इसके लिए आपने क्या करना है, यहां पर आपको 1K जो देखने को मिल रहा है, यहां पर आपको long press करके slice drop down करना है, तो इसके लिए यहां पर आपने क्या करना है, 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 यहां पर आपने क्या करन मतलब आपके जो आउस्टेंडिंग वैलेंस से उसमें से आपके 100 रुपीज कम हो जाएंगे तो चलिए मैं अब आपको आपको दिखाता हूं मेरा आउस्टेंडिंग अभी कितना है यहां पर आप देख सकते हो क cabeça का को कैसी का सो इस तरीके से आफ वन कार्ड को आप अपने काट की काइसी कन वर्ट कर सकते हो आज कि सुरूंग आपको स्टेप बाज़ते बता है अजा अपको आप कमेंट कीजे चैनल पर नए है तो विप्रीज चैनल को सब्स्क्राइब किजिए तो दोस्तों अपने तोस अली को इसाज़त दीजिए मिलते से नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक क्यार बाबाए